नमश्कार यह उसक्लिक में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नजर से हिंदुसान में कॉरोना वाइरस पैंडेमिक के मीडिया कवरेज में बहुत एटेंशन मार्च के आखरी दिनों से तपली की चमात के मर्कज निजामुद्दीन को दिया गया है जब से कोविड नाइटीन का पहला केस का कनेक्शन मर्कज में हुए आयोजित इज्टिमा या वार्षिक सम्मेलन से इस्टैबलिश हुआ है तब से सरकारी ब्रीफिंग और मीडिया रिपोर्ट में ये कहा गया है कि आज इतने ज़्यादा जो केस रिपोर्ट हुए हैं उन में से इतने केस तबली की जमात से रिलेटेड हैं क्योंकि तबलीकी जमात के बारे में लोगों को कुछ ज़्यादा पता नहीं है इसलिए लोगों को लगता है कि ज़्यादा सारा का सारा जो केस है वो बैसिकली मुसल्मान संप्रदाय या समाज के साथ लिंक है अभी भी मरकज के अलावा निजाम-दीन बस्ती में कुछ और है ही नहीं ऐसा लगता है ना तबलीकियों के अलावा कुछ है और ना ही उस बस्ती का कोई इतिहास है एक वक्त ऐसा भी था आज से साथ सो साल पहले जब इस इलाके को गियासपूर कहा जाता था माना जाता है कि इस गाओं का नाम उस समय दिल्ली के सुल्तान ग्यासउदीन बल्बन के नाम पर पढ़ा था ये भी कहा जाता है कि बारा सू पचास साल के करीब एक छोटा साथ चाल साल का बालक बदाईयों जिले से अपनी मा के साथ आकर यहां बस गया उसके पिताजी का देहान थो गया यहासपूर उस समय चंगल के बीच यमुना के किनारे और महरोली जो उस समय सल्तनत का राजधानी था वहां से बहुत दूर था शहर से दूर एक एनॉनिमस गुम्शुदा जिन्दगी जीते हुए साथ सो साल बाद आज वो बालक बिल्ली का पेटरन सेंट है मुझे पता नहीं कि आप में से कितने लोग निजामुदीन दरगा या बसली गए हैं कहा जाता है कि यहां जो एक बार आ जाता है वो लोट के जरूर आता है खास तोर से अगर आप कभी लेस्पतवार को या थरस्डे को शाम को गए हूं जब कवालियां हगाई जाती हैं दूर दूर से मशूर कलाकार आते हैं कवालियों की बात होती है तो आपको जरूर बहुत सारे हिंदी फिल्मे याद आएंगे जिनमे निजामुदीन में शूटी हुई ये बहूत विख्यात कवालियों को शूट किया गया है रोक्स्टार का कुन फाया कुन और फिर दिल्ली सिक्स का मौला मौला मेरे मौला आप सब के अपने अपने लिस्ट हUNGगे अपने फेज़ेंगे लेकिन आज दर्गा के दरवाजे बंद है ऐसे तो पूरे भारत में सब कुछ बंद है लेकिन अफसोस खास तोर से इस बात का है कि दरगा में जो हक्ती की जो भाव है जिसे सिखाया जाता है तब्लीकी जमात का जो इसलाम का इंटर्प्रेशन है उससे इसका बिलकुल विपरीत परस्पेक्टिफ है इसके बावजूद पूरे दरगा को या निजामुदीन बस्ती को तब्लीकी जमात के प्रिजम से वहाँ जो घंटाएं हुई वहाँ जिस तरह से कोविड नाइंटीन का जो फैला हुआ उसी प्रिजम से देखके निजामुदीन की लेबिलिंग की जा रहे है मैं अकसर निजामुदीन दरगा जाता हूँ आगे भी जाऊँगा लेकिन मुल्ता मैं धार्मिक नहीं हूँ पूजा आर्चना तो दूर की बात हाँ जहां कल्चरल एस्सोसियेशन की बात होती है तब जरूर जाता हूँ मेरे जैसे करोरों हिंदुस्तानी हैं जिनको रिचुवलिस्टिक रिलिजन से परहेज है लेकिन अपने आपको अपने अंदर के बैटरीज को रीचार्ज करने के लिए वो कही ना कहीं किसी ना किसी के साथ चले जाते हैं ताकि उनको मौका मिले कि अपने अंदर जाके खुद से बात कर सके बहुत ऐसे लोग भी हैं भरत में जो फुली रैशनल बींग्स हैं उनके लिए भी लेकिन हजरत निजामुदीन दरगा एक मिसाल है कि कैसे अलग-अलग फेथ के लोग अलग-अलग धर्म के लोग एक ही जगा में आकर सकून पा सकते हैं आपका भी दरगा जाएए चारो तरफ देखिए कोई हाथ जो रहा है तो कोई हाथ जो रहा है यही है हमारे देश की भरोहत यही है हमारे देश की composite culture लेकिन अब यही खत्रे में है हजरत निजामुदीन चिष्टिया सिलसिला के सूफी संध थे इस जीवन पद्रती और सोच की शुरुवात मुईनुदीन चिष्टि जिनका दरगा अजमेर में है उन्होंने शुरुवात की थी हजरत निजामुदीन के खुद के जो गुरू थे वो बाबा फरीद थे वो भी इसी tradition के थे सुल्तान आए और गए हजरत निजामुदीन यहीं रहे और प्यार भाईचारा और रिलिजिस टॉलरेंस का संदेश फैलाते रहे उनकी मृत्यू तेरा सो पच्चिस में हुए आज जो दरगा हम देखते हैं वो इसके बाद बनाई गई थी ग्यासपुर का नाम बदलकर ही निजामुदीन इसी वक्त इसी समय कर दिया गया आज इसको प्यार से लोग हजरत निजामुदीन बस्ती के नाम से जानते हैं। बताया जाता है कि दिल्ली कई बार बसी और उजडी लेकिन जब से निजामुदीन बसी तब से अभी तक नहीं उजडी है। लॉक्डाउन खुलने के बाद अगर आप धर्गा जाएंगे तो देखेंगे फकीर तपस्वी अलग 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 लोग सब वहां खुद भूम रहे हैं बहे वहे हैं। हर डर्गा में घुस्ते ही आपको कब्र दिखाई देंगे। कई सारे कब्र दिखाई देंगे। एक बार मैंने पूछा था सत्तर कब्र कई तो बहुत जाने माने हस्टियों के हैं और कई जिनके बारे में किसी को कुछ पता ही नहीं। राजकुमारी जहानरा शाह जहां की पुत्री। मुगल बादशा मुम्मद शाह रंगीला। बहादूर शाह जफर के भाई मिर्जा बाबन और मिर्जा जहांगीर। चौद्वी शतापती के इतिहासकार जियाओ दिन वरानी जिन्होंने हज़रत निजाम अदिन के बारे में काफी कुछ लिखा था। मुगल बादशा हुमाईू उनका भी मकपरा निजाम अदिन बस्ती के पास ही में है और मिर्जा गालिब का तो जो मजार है वो बस्ती के अंदर ही है। पहादुर्शा जफर भी दिल्ली में दफनाना चाहते थे कि उन्हें भी दफनाया जाए। उन्होंने निजाम अदिन में नहीं बलकि महरोली में बक्तियार काकी दर्गा में दो गजजमीन अपने लिए माग करके रखी थी। पक्तियार काकी भी इसी सिलसिले के सूफी संथ थी। पक्तियार काकी का दर्गा भी दिल्ली के सेकुलर ट्रडिशन को दर्शाता है। हर साल पूल वालों की सैथ यहीं से शुरुआ थे थी। लेकिन हजरत दिजमुदीन दर्गा के अंदर जो सबसे मशूर इनसान का मख़वरा है वो हैं आमेर खुसरो जो उस वक्त के सबसे बड़े लेखक और कभी थे। जो भी दर्शन करने आता है उसको सबसे पहले यहां मत्था टेकना होता है उसी के बाद आगे जाते हैं। आमेर खुसरो भले ही बहुत सुल्तानों के कोट वेट रहे हों लेकिन वो हजरत निजमुदीन के बिल्कुल बहुत बड़े शिश्य थे। अगर निजमुदीन को अगर हजरत निजमुदीन को हम दिल्ली के स्पिरिच्वल गुरु माने तो आमेर खुसरो ना सिर्फ दिल्ली के बलकि पूरे हिंदुस्तान के एक तरह से लिटररी मार्क दर्शक माना जाना चाहिए। उनके जीवन काल में ही उनको पूतिया हिंद या पैरट अफ इंडिया कहा जाता है। हिंदुस्तान के मेडिवल एरा के सबसे प्रसिद कवी थे ये और उन्होंने फार्सी में तो लिखा ही लेकिन उसके साथ हिंदुवी को बहुत पॉपलराइज किया। खुसरो को खड़ी बोली हिंदी का पहला कवी माना जाता है। उनकी इच्छा ये थी कि मृत्यों के बाद उनको यहीं दफनाया जाए हजरत निजामुदीन के पास में। कहा जाता है कि वो स्यादा दिन नहीं जीए हजरत निजामुदीन के बाद और इसलिए उनकी जगा बिलकुर उसी के पास में है। हजरत निजामुदीन को सुल्तानों और सत्ता की राजनीती से कोई लगाव नहीं था। वोकलोर बताता है उनके बादशाओं से बहुत स्ट्रेंड रिष्टे थे। कहा जाता है गियासुदीन तुगलग से उनकी बिलकुल नहीं बने। जब तुगलगबाद का किला बनवा रहे थे तो तमाम लेवर उन्होंने वहां के लिए डाइवर्ट कर दिया। उसी वक्त निजामुदीन ओलिया अपने जहां रहते थे जहां उनके जो फॉलोर्ष रहते थे उसके पास एक पानी के लिए बावली बनवा रहे जब उन्हें पता चला कि किस कारण काम रुका हुआ है तो उन्होंने एक अभिशाप दिया। या रहे उजर या बस इक गुजर। मतलब ये किला या तो उजर जाएगा या फिर गाइध है चलाने वाले गुजर संप्रदाय रहेंगे वहाँ। राशनल एक्स्क्लिनेशन तो ये है कि तुकलगाबाद एक ऐसे जगा अग्यासो दिन तुकलग ने बनाया था जहां पे पानी नहीं था तो पानी के बगेर राजधानी कैसे चल सका रह सकती थी। एक और कहानी पताया जाता है सुल्तान पंगाल से जीत कर वापस आ रहे थी। उन्होंने हजरत निजामुत्दीन को आदेश भिजवाया कि आरिगर भिजवा दीजिए क्योंकि वो दिल्ली के बहार एक अपने लिए भव्वे बिलकम गेठ बनवाना चाहते थी। जवाब सिर्फ चार शब्दों का था फनूज दिल्ली दूर अस्त मतलब दिल्ली अभी भी दूर है कहानियों के मताबिक ग्यास उद्दीन तुगलक दिल्ली नहीं आ पाए उनके एक शहर के बहार एक हादसे में बिक्तियों होगे। ये कहानिया सही हो या गलत मगर ये जरूर आजाद मानसिक्ता को सेलिब्रेट और उसके पॉपुलियरिटी को पॉइंट आउट करती है। हजरत निजामुदीन ने अपने फॉलोर्स को सिखाया कैसे अपने इंटर्नल बैलेंस को मेंटेन किया जा सकता है। इस सब्दे को कोई भी हासिल कर सकता है। किसी धर्म का वफादार होने की जरूरत नहीं है। हजरत निजामुदीन, हजरत निजामुदीन दरगा और उसके चारो तरफ की बस्ती का यही ट्रडीशन है। कुछ साल बाद, 2025 में हजरत निजामुदीन का 700 वा उर्स मनाया जाएगा। उसके लिए सेक्यूलर ट्रडीशन को बनाए रखना होगा। यही हमारे लिए आज बहुत बड़ा काम है।